हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं AmbeyjiInstitute। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके साथ बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा 2013 में जो रिजनिंग के प्रश्न पूछे गए थे उसके बारे में हम बात करेंगे। और इससे पहले हम आपको सामान्य ज्ञान के जो प्रश्न थे उनको हम सभी 80 प्रश्न पूछे गए थे भाग फर्स्ट में, उनको हमने बता दिया है। अब हम चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में रिजनिंग के जो प्रश्न पूछे गए थे इसके बारे में। अगली वीडियो में हम आपको मैथ के जो प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में बता देंगे और अन्य practice set previous year question भी चैनल पर अपलोड है, जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। चलिए ये रहा आपका तार्किक क्षमता यानी कि रिजनिंग से संबंधित प्रश्न। तो इसमें हम सॉल्व नहीं करेंगे, सीधा आंसर बताएंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। कह रहा है प्लस का मतलब भाग है, भाग का और माइनस का मतलब गुणा है, और बटे का मतलब प्लस है, और गुणा का मतलब या स्टार का मतलब आपका माइनस है। तो ये अड़तालीस प्लस बारह बटे पंद्रह गुणे दो माइनस पाँच का मान क्या होगा, तो ये हल करेंगे तो ये नौ आ जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न था A B C D E F केंद्र की ओर मुँह करके बैठे हो किसी वृत्त पर। एफ जो है ए के दूसरी बाएं ओर है, बी ए के दूसरी ओर है पर ए डी के बाएं पड़ोसी है, और एफ जो सी है ए एफ और बी के बीच में बैठा हुआ है। ए के बाएं पड़ोसी ई है तो एफ का पड़ोसी कौन होगा, तो एफ के पड़ोसी दो थे इसमें, सी और ई, ये दोनों जो है एफ के पड़ोसी हैं। सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट है विषम विकल्प कौन सा है, तो इसमें विकम विषम विकल्प पूछा है ए एडमिरल और ब्रिगेडियर कर्नल मेजर, तो ये ये पूछा है इसमें विषम कौन है, तो ये, ये अलग होगा। बाकी ये सभी आपके तीनों आर्मी से हैं, ये सब इंडियन आर्मी के हैं, बाकी ये आपका एयरफोर्स का। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से गायब संख्या बताना है, तो गायब संख्या कहाँ पर ये है, गायब संख्या ये है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सौ आ जाएगा। ये काफ़ी आसान सा सवाल था। इसमें पाँच तीन आठ का स्क्वायर चौंसठ हो गया, पाँच चार नौ का स्क्वायर इक्यासी हो गया, चार दो छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया, और छः प्लस दस, छः प्लस चार का स्क्वायर यानी दस, दस का स्क्वायर क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। तो ये था आपका सवाल। नेक्स्ट है नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर में निम्नलिखित के अनुच्छेद को पढ़ना। अनुच्छेद में क्या था, ए बी सी डी और ई सभी के पास नौ गोलियां यानी कि कंचे हैं। बी दो गोलियां डी को देता है जो एक गोली ई को दे देता है, और सी पांच गोलियां ई को देता है जो दो गोलियां ए को देता है। सी दो गोलियां बी को देता है जो तीन गोलियां ई को दे देता है, तो डी ए को दे, डी ओ को तीन गोली देता है जो कि दो गोलियां फिर से जो है ए जो है बी को दे देता है। तो ए के पास कितनी गोलियाँ बची, तो इसको जब हल करेंगे तो इसके पास बारह गोलियाँ बचेंगी। नेक्स्ट है राहुल की माँ इकलौती, जो राहुल की माँ इकलौती पुत्री है मोनिका के पिता की, तो मोनिका के पति राहुल को क्या क्या लगते हैं, तो ये पिता लगते हैं। नेक्स्ट है प्रश्न चिन्ह के स्थान पर सही शब्द का चयन करना है। तो पेन कभी, मतलब कभी किससे लिखता है, पेन से लिखता है। तो सुई से कौन काम करेगा, तो ये दर्जी काम करेगा। सुई से कौन काम करेगा, दर्जी। नेक्स्ट है यहाँ पर ये कुछ जो है फिगर दिए गए हैं, तो यहाँ पर पूछ रहा है क्या आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका ये वाला, यहाँ पर आपका ऑप्शन बी आ जाएगा। अब आ क्यों जाएगा ऐसा, तो यहाँ पर देखिए ये त्रिभुज है, इसमें तीन भुजाएं हैं और इसमें चार हैं, इसमें पांच भुजाएं हैं और इसमें छः भुजाएं हैं, इसलिए आपका ऑप्शन बी यहाँ पर फिट हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है यह देखते हुए कि बी ए की माँ है, ए जो है ए बेटा सी का है, ई डी का भाई है, बी बेटी है ई की, तो बताएं डी की नानी या दादी कौन होगा, तो ये है ए, ए जो है ये जो है डी की नानी या दादी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्टोरी शब्द है, देखिएगा एक मिनट, विक्टोरी शब्द का यह बनाया गया है ये कूटबद्ध तरीके से, तो सक्सेस का क्या बनेगा, सक्सेस का ये बन जाएगा। चेंज करेंगे तो आप चेंज करना आपको आता ही होगा। ये कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन काफ़ी आसान होते हैं, जिसको आप आसानी से सॉल्व करते हैं, कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि पी बराबर छः, जे बराबर चार, एल बराबर आठ और एम बराबर चौबीस, तो कौन सा नंबर है जो कि इसकी जगह लेगा, तो इसमें आपको हल कर देना है, जहाँ पर जो भी है वहाँ पर उसका मान रखना है, चिन्ह दिए हुए हैं, सीधा आप हल कर देंगे, हल करेंगे तो सोलह आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है इस प्रश्न में दिए गए विकल्पों में बेमेल को खोजना खोजना है, तो ये सोक्रेटस जो है ये अलग है, बाकी आपका मोर्जेट ये बाक और बिथोन बिथोनिन वेन जो है ये एक है तीन, लेकिन ये वाला आपका अलग हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पर फिर से क्वेश्चन दिया गया है कि खा, जो खाली स्थान है यहाँ पर क्या आएगा, तो खाली स्थान पर यहाँ पर क्या आएगा वो बताना है, तो यहाँ पर छप्पन आ जाएगा। अब कैसे आएगा, तो काफ़ी सवाल, काफ़ी आसान सवाल ये भी है। यहाँ पर देखिए पाँच चौको बीस ये आ गया, सात छंग बयालीस ये आ गया और आठ सौ छप्पन ये आ गया। और भी कई लॉजिकों से इस तरह के सवाल को हल किया जा सकता है, लेकिन हमको सबसे आसान यही लगा, इसलिए हमने इस तरह से आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि वर्ष जो वर्ष की दस जनवरी को बृहस्पतिवार था और उसी वर्ष ये गैर लीप वर्ष में पहली मार्च को कौन सा वार होगा या दिन होगा, तो ये शुक्रवार आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन है इसके लिए ऐसा बना हुआ है, तो इसके लिए क्या बनेगा, इसके ऑप्शन ये हैं, तो इसके ऑप्शन ये हैं, तो सीधा से इसका जो बाहरी बाहर वाला फिगर है हटा दिया गया है, तो इसका भी हम बाहर वाला हटा देंगे तो अंदर वाला यही बचेगा, तो ऑप्शन ए ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ये फिगर दे रखा है तो कह रहा है यहाँ पे पाँच के सामने क्या आएगा, जबकि आप देख रहे हैं कि आठ के सामने सात है, तेरह के सामने दो, दो के सामने तेरह है और छः के सामने नौ है, पाँच के सामने क्या आएगा, तो पाँच के सामने आपका दस आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है अगले प्रश्न में क्या ढूंढना है, ये विषम को ढूंढना है। तो कोहिमा, शिलोंग और ईटानगर ये जो है सब क्या हैं, ये सभी राजधानियाँ हैं, लेकिन ये आपका राज्य है। मिजोरम कैसा है, ये मिजोरम एक राज्य है, बाकी सभी राजधानियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि ए जमा बी घटा सी डी गुना सॉरी सी गुना डी भाग दर्शाता है तो इसका अर्थ बताना है आपको। जो ए या दे रखा है ये कह रहा है कि जमा यानी जोड़ है, बी क्या है, बी आपका घटाने का है, सी जहाँ पर होगा तो सी तो इसमें है नहीं फिलहाल, सी का गुणा दे रखा है और डी का दे रखा है भाग, तो कह रहा है कि इसका अर्थ, इसका जो है मान निकालना है। तो इसमें आप सीधा जो ये सिंबल दे रखे हैं, जिस सिंबल का जो भी बताया गया है तो वो आप सीधा यहाँ रख के निकाल सकते हैं, छः आ जाएगा। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए जो है अक्षर या संख्या समूह दिए गए हैं, चार सॉरी चार में से कोई तीन किसी प्रकार का समान है, एक जो है अलग है, तो उसको आपको ढूंढना है। तो ये जो है ए एन बी ओ ये आपका अलग है, बाकी ये अभी आपके तीनों सेम है। नेक्स्ट है, एक कैमरे में हमेशा क्या होता है, तो एक कैमरे में हमेशा लेंस होता है जो कि ज़रूरी होता है, बिना लेंस का कैमरा नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स वाई जेड, जो एक्स वाई है ये जेड के बच्चे हैं, जेड जो है ये एक्स का पिता है, परंतु जेड सॉरी वाई जेड का पुत्र नहीं है, और वाई और जेड में क्या संबंध होगा, तो ये पुत्री तथा पिता को होगा, क्योंकि उसने कहा कि पुत्र नहीं है, तो पुत्र नहीं होगा तो पुत्री ही होगा। ये आप सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, यदि प्लस तथा भाग को दो व चार से आपस में बदल लिया जाए तो समीकरण कौन सा सत्य होगा, तो कौन सा समीकरण सत्य होगा, ये आपका ये वाला सही हो जाएगा, दो प्लस चार divided by six equal to eight हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करें यदि आसमान को केला कहा जाए, क्या कहा जाए, यदि आसमान को केला कहा जाए, सॉरी आसमान को काला कहा जाए, काला को जल कहा जाए, जल को हरा कहा जाए, हरा को बादल कहा जाए, और बादल को क्या कहा जाए, नीला कहा जाए, नीला को ज़मीन कहा जाए, तो ज़मीन को लाल कहा जाए, तो मछलियाँ कहाँ रहेंगी, तो मछलियाँ कहाँ रहेंगी, जाहिर सी बात है मछलियाँ जो है हरे में रहेंगी। अब इसको हल कर लीजिएगा तो हरा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, मनुष्य का चलना मछली का क्या हो जाएगा, तैरना, मनुष्य का चलना मछली का क्या हो जाएगा, तैरना हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दिए गए शब्दों को पहचानना है, तो इससे जो ये दिया गया है इससे कौन सा शब्द नहीं बन पाएगा, तो इसमें जो है कौन सा शब्द नहीं बन पाएगा, एफ से एफ गया, देखिए फिर से एक बार देखिएगा, यहाँ पर एफ है तो यहाँ पर भी एफ है, यहाँ पर भी, यहाँ नहीं है, देख लीजिएगा यही नहीं बनेगा क्योंकि जो इसमें जो ये अक्षर दे रखे हैं इसमें से मैच नहीं करेंगे, इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि हम पूरा विस्तार से बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसमें जो दिए हैं सी एल ए या जो ये अक्षर दिए गए हैं इसमें आप तीन बन जाएंगे, लेकिन ये वाला नहीं बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र भवन, लंबा और आदमी को जो है संबंधित दर्शाता है? तो कौन सा दर्शाता है ये, क्योंकि ये सभी एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। भवन, लंबा और आदमी ये सभी एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। नेक्स्ट है विषम को ढूंढना है, तो विषम में जो है मिट्टी, सॉरी पेट्रोल, कोयला, ज्वार भाटा और मिट्टी दे रखा है, लेकिन जो मिट्टी होगा ये अलग हो जाएगा, पेट्रोलियम, कोयला, ज्वार भाटा सभी अलग हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, कह रहा कौन सा अक्षर खाली समूह खाली स्थान पर आएगा? समूह के खाली स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा क्रमवार रखने पर, श्रृंखला पूरी करने पर। तो जो ये श्रृंखला दे रखी है यहाँ पर ए एन डी ए ए आ जाएगा। नेक्स्ट है, वह जूते में हमेशा क्या होता है? जूते में हमेशा क्या होता है? सोल जरूरी रहता है होना। जैसे आप हमने बताया था कैमरे में क्या होता है, लेंस हमेशा होता है, ऐसे जूते में हमेशा क्या होगा, सोल होगा। नेक्स्ट है, यदि राम और श्याम सुबह के वक्त एक दूसरे के आमने सामने खड़े होकर बात कर रहे हैं, राम की छाया श्याम के दाहिनी ओर बन रही है, राम की जो छाया है वो श्याम के दाहिनी ओर बन रही है, तो श्याम किस दिशा में देख रहा है? तो ये दक्षिण दिशा में देख रहा है। अगला प्रश्न है, कौन सा आरेख दिए गए वर्ग पति पत्नी और परिवार के बीच संबंध को जो दर्शाता है? तो ये जो होगा ऑप्शन सी। क्यों ये होगा? क्योंकि जो ये मान लो परिवार हो गया बाहर वाला और ये पति पत्नी हो गए, तो परिवार के अंदर अन्य सदस्य भी रहते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, बीता हुआ परसों शनिवार था तो आने वाला परसों क्या होगा? तो इसको हल करेंगे तो आप बुधवार आ जाएगा। तो ये कैसे हो जाएगा? तो इसमें देखिए जी, ये दिया है आने जो है बीता हुआ परसों, तो एक लाइन एक तरफ से खींच लीजिए। ये मान लो परसों हो गया, तो ये कौन सा दिन था? ये था यहाँ पे दिया है शनिवार, ये कैसा दिया है शनिवार। और ये क्या हो जाएगा फिर इधर हो जाएगा आपका, ये जो आपका संडे यानी रविवार, ये हो जाएगा आपका रविवार। तो ये आज, आज फिर क्या हो जाएगा, आज हो जाएगा आपका सोमवार हो जाएगा। तो कल क्या हो जाएगा, कल हो जाएगा आपका मंगल। तो परसों क्या हो जाएगा, परसों ऑटोमेटिक ये बुधवार आ ही जाएगा। तो इसलिए आपका ऑप्शन डी करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सॉरी लखनऊ उत्तर प्रदेश रांची के स्थान पर क्या हो जाएगा? जो उत्तर प्रदेश है ये, सॉरी लखनऊ क्या है, उत्तर प्रदेश की राजधानी है, ये रांची कहाँ की राजधानी है, झारखंड की राजधानी है। नेक्स्ट है, यहाँ पर उड़ीसा की राजधानी क्या हो जाएगी, भुवनेश्वर हो जाएगी, उड़ीसा की भुवनेश्वर, उत्तराखंड के देहरादून, छत्तीसगढ़ की रायपुर हो जाएगी। नेक्स्ट है, ये कुछ चित्र दिए गए हैं, तो इसमें से भिन्न वाला छांटना है, तो भिन्न वाला जो है ये सी आपका भिन्न हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कितने कितनी बतखें कम से कम संख्या में परफॉर्म जो है फॉर्मेशन बनाकर तैर सकती हैं। यदि एक बतख के आगे दो बतख और बतख के पीछे दो बतख हों तो ये मैक्सिमम तीन। एक कह रहा कि एक के आगे दो बतख हों, एक के आगे मतलब इस साइड दो हों और एक के पीछे ही एक के पीछे दो हों, तो अगर इधर से आगे से लेंगे तो ये दो पीछे हो गए, इधर आगे लेंगे तो ये दो पीछे हो गए, टोटल तीन बतख हो गई। नेक्स्ट दी गई श्रृंखला की सही संख्या क्या है? तो यहाँ पर क्या आएगा ये पूछा, पाँच इकतालीस एक सौ उनचास तीन सौ उनतीस, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आ जाएगा पाँच सौ इक्यासी। नेक्स्ट है, आप रात को सिनेमा देख कर आ रहे हैं, अचानक आप देखते हैं कि कुछ गुंडे दो लड़कियों का पीछा कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? तो आप उस टाइम क्या करेंगे, आप लड़की के साथ जाकर उन्हें घर तक, लड़की को घर तक छोड़ेंगे। आप उससे उस टाइम ये नहीं कहेंगे कि वहाँ से गुंडे चले जाने तो नतीजा भुगतने के तैयार रहें, या फिर आप उनसे और उनके आसपास इकट्ठा कर, मतलब लोगों को आप इकट्ठा करके गुंडों से छुटकारा भी नहीं पा सकते हैं, आप चुपचाप देख के निकल भी नहीं जा सकते वहाँ से, लेकिन लड़के को आपको घर तक छोड़ना होगा। नेक्स्ट है, खाली स्थान को भरना है सी के जे एफ, तो जी टी के आगे यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका एन ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर एक आवृत्त की परिधि तीन गुना बढ़ा दी जाए तो छोटे वृत्त की त्रिज्या दो इंच की है, तो बड़े वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी? तो ये हो जाएगी आपकी छः इंच की। नेक्स्ट है, खाली स्थान को भरना है। खाली स्थान को जो लोलक गति होती है ये आवधिक गति हो, होती है, ये संबंध है, तो घड़ी किससे, तो ये हो जाएगी वृत्तीय घड़ी से। जो लोलक होता है, मान लीजिए यहाँ से ऐसे ऐसे पेंडुलम वर्क करता है, इधर जाता है इधर जाता है, तो ये आवधिक गति करता है। ये लोलक कौन सी गति करता है, आवधिक गति करता है। लेकिन जो घड़ी होती है वो आपकी वृत्तीय वृत्तीय गति करती है। सो ये पहले यहाँ थी, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर ये घूमा करती है, तो इसलिए वृत्तीय गति हो जाएगा। ये थे रिजनिंग के कुल आज के चालीस प्रश्न। रिजनिंग में चालीस प्रश्न पूछे गए थे दो हज़ार तेरह के एग्जाम में, उनमें आपको बता दिया। अगली वीडियो में हम आपको जो है ये जो है अंकित क्षमता यानी कि मैथ के क्वेश्चन हम आपको बता देंगे। तो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं मैथ के प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।